Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में, PCS Saarthi के इस वीडियो में हम करेंगे environment and ecology current affair का सेट नंबर तीन। इससे पहले दो सेट आ चुके हैं, सेट नंबर वन और सेट टू, वो आपको देखने हैं। उसी के बाद आपको सेट तीन देखना है क्योंकि एक सीरीज़ है तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हो सकता है मैं इसमें स्किप कर दूं क्योंकि मैंने पार्ट वन और पार्ट टू में ऑलरेडी वो आपको दे दी है। तो आपका एक, एक कनेक्शन बन जाएगा पार्ट्स में और फिर आपको और ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। तो अगर आपने वन और टू पार्ट नहीं देखा है तो पहले उसको देखिए, आसानी से सर्च कर लीजिए, ऊपर यूट्यूब में सर्च में डाल दीजिए environment ecology current affair PCS Saarthi आगे लिख दीजिए तो आपको सारे लिंक वहां पर मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं set number three state PCS exams के लिए। हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो अगस्त्य मलाई एलिफेंट रिजर्व की हम बात करते हैं। अगस्त्य मलाई एलिफेंट रिजर्व ये भारत का बत्तीसवां एलिफेंट रिजर्व डिक्लेयर किया गया है। तो हमारा सवाल जो है वो इसी से रिलेटेड है, ठीक है। तो ये तमिलनाडु का पांचवा एलिफेंट रिजर्व है और नीलंबुर एलिफेंट रिजर्व और नीलगिरी एलिफेंट रिजर्व जो हैं वो दोनों तमिलनाडु में हैं। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो ठीक है, आइए देखते हैं। अगस्त्य मलाई एलिफेंट रिजर्व भारत का बत्तीसवां है। अगर मैं आपसे पूछूं भारत का इकतीसवां एलिफेंट रिजर्व कौन सा था, तो आंसर है लमरू। लमरू एलिफेंट रिजर्व छत्तीसगढ़ में बना था और ये भारत का इकतीसवां था। और तीसवां कौन सा था? तीसवां था नागालैंड का Singphan. Singphan elephant reserve Nagaland का तीसवां था। और अब तो बल्कि तैंतीस हो गए हैं, तो आपको तैंतीसवां भी बता देता हूं कौन सा है। तैंतीसवां बना है तरई एलिफेंट रिजर्व जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो यहाँ पे आप देखिए तमिलनाडु में कौन कौन से जो हैं वो एलिफेंट रिजर्व हैं। इससे पहले एक है नीलगिरी एलिफेंट रिजर्व, एक है कोयम्बटूर एलिफेंट रिजर्व, एक है अन्नामलई एलिफेंट रिजर्व और एक है श्रीविल्लिपुत्तूर एलिफेंट रिजर्व। चार हैं तो ये पांचवा है, ये बिल्कुल ठीक है। नीलंबुर एलिफेंट रिजर्व और नीलगिरी दोनों तमिलनाडु में हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो नीलंबुर वाला है ये केरल में है, ये तमिलनाडु में नहीं है, ठीक है ना, ये तमिलनाडु में नहीं है। हाँ, ये तमिलनाडु और केरला का जो लैंडस्केप है उसका पार्ट है, उसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर सिर्फ नीलंबुर एलिफेंट रिजर्व बोलेंगे तो वो केरला में है, इसलिए कंफ्यूजन हो सकती है आपको, कई बार मुझे भी हो जाती है। तो इसमें दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला ठीक है, तो इसका आंसर होगा only statement one is correct. Only statement one is correct. Is that understood? तो ये काफ़ी डिफिकल्ट सवाल है और मैं आप चाहता हूं कि आप जो जितने भी हमारे एलिफेंट रिजर्व हैं, टाइगर रिजर्व हैं, ये सब हैं, आप इनके नाम जो हैं वो ज़रूर याद रखिए, ठीक है। अब आते हैं अगले सवाल पे। इनमें से कौन सा statement Jim Corbett national park के बारे में एकदम ठीक है? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क अभी अभी न्यूज़ में आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहला, ये 1936 में बना था और जब ये बना था तो इसका नाम था हेली नेशनल पार्क। क्या स्टेटमेंट ठीक है? हाँ, ये ठीक है। ये 1936 में बना था और ये भारत का पहला नेशनल पार्क था, Is that understood? ये पहला था। और इसका नाम हेली नेशनल पार्क क्यों रखा? क्योंकि एक ब्रिटिश अफसर थे जिनका नाम था मैलकॉम हेली, उनके नाम पर इसका नाम हेली नेशनल पार्क रखा था। फिर 1954 में इसका नाम हो गया था रामगंगा नेशनल पार्क, क्योंकि रामगंगा नदी यहाँ से फ्लो करती है, इसी नेशनल पार्क के अंदर से फ्लो करती है। और फिर अगले ही साल 1955 में इसका नाम हो गया था जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, क्योंकि जिम कॉर्बेट एक बहुत बड़े टाइगर हंटर थे। इनको बुलाया गया था उन लेपर्ड्स को मारने के लिए जो जो आदमखोर हो जाते हैं, उनको मारने के लिए। Is that understood? दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं, पखरो टाइगर सफारी, ये पहली टाइगर सफारी है अभी जो शुरू की गई है जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में, जिसमें आपको 100% टाइगर दिखेंगे। तो ये इसका नाम है पखरो टाइगर सफारी। क्या ये जिम कॉर्बेट में शुरू की गई है? हाँ, ये भी ठीक है, इसमें दोनों स्टेटमेंट ठीक है, तो आंसर है both one and two are correct. Jim Corbett जो है वो एक टाइगर रिजर्व भी है, नेशनल पार्क भी है, दोनों हैं। जब कोई नेशनल पार्क या wild life sanctuary project tiger के अंडर आ जाता है तो हम उसे टाइगर रिजर्व बोलते हैं, क्योंकि उसमें एक्स्ट्रा फंडिंग मिलती है प्रोजेक्ट टाइगर के तहत। और जिम कॉर्बेट टाइगर्स के लिए मशहूर है। जिम कॉर्बेट के अलावा उत्तराखंड में है, वैसे ये उत्तराखंड में जो नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे है, रामनगर नाम की जगह पर है। और यहाँ पर एक और टाइगर रिजर्व है उत्तराखंड में जिसका नाम है राजाजी टाइगर रिजर्व। तो उत्तराखंड में दो टाइगर रिजर्व हैं, एक राजाजी और एक जिम कॉर्बेट। तो पखरो टाइगर सफारी ये पहली टाइगर सफारी है जिम कॉर्बेट में अभी शुरू की गई है एकदम अभी, और इसमें आपको टाइगर हंड्रेड परसेंट दिखेगा। जिम कॉर्बेट एक बात के लिए बदनाम है कि आप वहाँ जाएंगे तो टाइगर बहुत कम दिखता है। उसका रीज़न ये है, एक तो जिम कॉर्बेट बड़ा बहुत है तो टाइगर दिखने की संभावना कम हो जाती है। दूसरा, यहाँ पे जो पेड़ हैं वो बहुत घने हैं, बहुत घने होने की वजह से टाइगर उनमें छुप जाते हैं। अगर आप मान लीजिए रणथंभौर जाएंगे या तड़ोबा नेशनल पार्क जाएंगे महाराष्ट्र, तो वहाँ तो ऑलमोस्ट श्योर शॉट है, आपको दिखेगा ही दिखेगा। ठीक है, रणथंभौर में ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप जाएँ और आपको, क्योंकि वहाँ पे उतने घने नहीं हैं जंगल, तो इसलिए वहाँ पे आराम से आपको दिख जाता है। तो बोथ वन एंड टू इसका आंसर है, दोनों स्टेटमेंट ठीक है। और ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, राइट। एक बात और बता दूं, ये प्रोजेक्ट टाइगर कहाँ से स्टार्ट हुआ था? प्रोजेक्ट टाइगर 1973 में जब इंदिरा गांधी ने शुरू किया था तो यहीं से किया था, जिम कॉर्बेट से ही किया था। तो ये एक सम्मान भी जिम कॉर्बेट को मिला था कि प्रोजेक्ट टाइगर की जो लोकेशन थी, जहाँ से वो प्रोजेक्ट टाइगर को स्टार्ट किया था, वो यहीं पे था। और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क में आ, कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है? सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इससे लगती है। सोना नदी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो यहाँ से लगती है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क से लगती है। और यहाँ पे और कौन से नेशनल पार्क हैं? तो नंदा देवी नेशनल पार्क काफ़ी आता है एग्जाम में, फिर valley of flower national park, और नंदा देवी और वैली ऑफ फ्लावर ये दोनों यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी हैं। Gangotri national park, Govind national park, तो ये सब नेशनल पार्क हैं उत्तराखंड में।
अभी अभी सात साल में पहली बार दिल्ली में जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो सबसे लो रिकॉर्ड किया गया अहेड ऑफ दिवाली। दिवाली से पहले सात सालों में सबसे कम रिकॉर्ड किया गया। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के बारे में। ठीक है, पहला, इसे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इसे सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने डेवलप किया था आईआईटी कानपुर के साथ मिलकर, और 10 एयर पॉल्यूटेंट जो हैं वो हम इसमें मॉनिटर करते हैं। 10 एयर पॉल्यूटेंट जो हैं वो हम इसमें मॉनिटर करते हैं। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने इसको बनाया था आईआईटी कानपुर के साथ मिलकर, ये ठीक है, लेकिन हम इसमें 10 एयर पॉल्यूटेंट को मॉनिटर नहीं करते, 8 को करते हैं। तो ओनली स्टेटमेंट 1 जो है वो इसका ठीक है और बाकी स्टेटमेंट जो है वो इसके गलत हैं। ठीक है, आइए अब एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ कैसा होता है एयर क्वालिटी इंडेक्स। आप देख सकते हैं इसमें ये 8 पॉल्यूटेंट हैं, PM ten, PM two point five, nitrogen dioxide, ozone, carbon monoxide, sulphur dioxide, N H three मतलब अमोनिया और लेड। तो ये 8 चीज़ें हम मेज़र करते हैं और जितना कम स्कोर हो उतना अच्छा है। ये आपका स्कोर 0 से पचास है, जैसे फॉर एग्जांपल पीएम टेन का 0 से 50, तो वो गुड है। तो ऐसे कर करके जो स्कोर है वो देखा जाता है। जितना कम लेकिन स्कोर होता है उतना आपके लिए अच्छा होता है। तो इसको बोलते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है ये भी अपने आप में एक काफ़ी अच्छा सवाल है और इस पे कई बार क्वेश्चन आते हैं और क्वेश्चन उस पर भी आते हैं कि इन 8 में से जो है कौन सा नहीं है, कौन सा है, तो उस तरह से करके भी जो क्वेश्चन है वो उसमें डाले जाते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। ब्लैक सोल्जर फ्लाई फार्मिंग आजकल काफ़ी चर्चा में चल रही है। दिल्ली सरकार जो है अरविंद केजरीवाल जी वो भी इसके बारे में काफ़ी बातें कर रहे हैं। तो हमारा सवाल जो है उसी से रिलेटेड है। ब्लैक सोल्जर फ्लाई फार्मिंग ये फूड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए चर्चा में है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इसके बारे में ठीक है? पहला, ये एक insect based waste treatment technology है, यानी कि इंसेक्ट्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया जाएगा वेस्ट ट्रीटमेंट के लिए। क्या ये ठीक है? ब्लैक सोल्जर फ्लाई जो होती है इसका जो लार्वा होता है वो एक्टोथर्मिक होता है। एक्टोथर्मिक मतलब कोल्ड ब्लडेड। दो तरह के जानवर होते हैं, एक हम होते हैं जिन्हें वार्म ब्लडेड बोलते हैं। हमारी बॉडी का टेम्परेचर वही रहता है अंदर का, चाहे हम ठंड में चले जाएं गर्मी में चले जाएं तो हम वार्म ब्लडेड हैं। एक होते हैं कोल्ड ब्लडेड। कोल्ड ब्लडेड जो होते हैं उनमें एक्टोथर्मिक, अंदर बॉडी का टेम्परेचर भी चेंज हो जाता है बाहर के बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से। तो black soldier fly larva ectothermic होते हैं। और तीसरा, ये जो कन्वेंशनल कंपोस्ट हम बनाते हैं उससे ज़्यादा एफिशिएंट है। तो इसमें जो है तीनों ही स्टेटमेंट ठीक हैं, तो आंसर है ऑल ऑफ द अबव. इसमें तीनों स्टेटमेंट ठीक है। मैं आपको डायग्राम में दिखाता हूँ, ये देखिए। तो हम इसमें करते क्या है, ये डायग्राम में दिखाता हूँ। ये देखिए, ये आपकी किचन का वेस्ट है, यानी वो भोजन जो आपने छोड़ दिया, खाया नहीं, फूड वेस्टेज वगैरह है या सब्जियों के छिलके वगैरह, जो भी किचन वेस्ट होता है उसमें आप ये जो कीड़ा है ब्लैक सोल्जर फ्लाई, इसका लार्वा ग्रो करो।
अब दोनों काम आ जाएगा। कैसे? सात दिन के अंदर अंदर ये क्या करेगा, प्राकृतिक रूप से इस किचन वेस्ट को कन्वर्ट कर देगा एक चीज़ में जिसको पूप कहा जाता है या इसको फ्रास भी कहा जाता है। पूप या फ्रास ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का काम करेगी और जो ये लार्वा बड़ा हो जाएगा जब, तो मछली को भोजन की तरह खिला दो इसे, तो दोनों चीज़ें जो हैं वो हो जाएगी और ये सिर्फ सात दिन में हो जाएगा। यानी कि जो ब्लैक सोल्जर फ्लाई फार्मिंग है, जिसे बीएसएफ फार्मिंग भी बोलते हैं, ये सिर्फ सात दिन लेती है और जो कन्वेंशनल कंपोस्ट होता है, जो हम करते आ रहे हैं कंपोस्ट, उसमें 45 डेज लगते हैं कंपोस्ट बनाने में। तो इसलिए ज़्यादा एफिशिएंट है, कमर्शियली ज़्यादा अच्छा है ये। ज़्यादा वेस्ट सिर्फ सात दिन में हम किचन का अपना यूज़ कर सकते हैं। उससे पूप या फ्रास बन जाएगा जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है, और जो लार्वा है उसको मछली को खिलाने के लिए यूज़ हो जाएगा। तो तीनों स्टेटमेंट ठीक है और दिल्ली की सरकार ब्लैक सोल्जर फ्लाई फार्मिंग काफ़ी बड़े स्केल पर कर रही है। अब हम आते हैं अगले सवाल पे। श्रीलंका ने अभी अभी इंडिया को कहा है, भारत को कहा है कि हमें छह इंडियन बिसॉन जानवर दे दो, जिन्हें गौर कहा जाता है या बॉस गौरस कहा जाता है, वो हमें दे दो। श्रीलंका ने भारत से मांगे हैं छह इंडियन बिसॉन। तो इनके बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? जो गौर है ये गोवा और बिहार का स्टेट एनिमल है। इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो है एंडेंजर्ड। इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो क्या है? एंडेंजर्ड। और दक्षिण छत्तीसगढ़ की एक ट्राइब है डंडमी मारिया। डंडमी मारिया ट्राइब जो है ये गौर डांस करती है। तो आइए एक करके देखते हैं। देखो श्रीलंका में गौर हुआ करते थे लेकिन वो एक्सटिंक्ट हो गए थे। भारत में अभी कितने गौर हैं? तेरह हजार से तीस हजार गौर पूरी दुनिया में हैं। इनमें 85% इंडिया में है और ये बिहार और गोवा का स्टेट एनिमल है, ये ठीक है। इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो क्या है? इसका आईयूसीएन स्टेटस जो है वो एंडेंजर्ड नहीं है, वो है वल्नरेबल। इसका आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है और ये भी ठीक है कि डंडमी मारिया ट्राइब जो है वो गौर डांस करती है। तो वन और स्टेट थ्री स्टेटमेंट ठीक है, आंसर है option A, only statement one and three are correct. और गौर के कंजर्वेशन के लिए सरकार कोशिश कर रही है और अभी अभी नीलगिरी के पहाड़ों में, तमिलनाडु में भी गौर की पॉपुलेशन एस्टिमेशन किया गया था, गौर को काउंट किया गया था कि कितने गौर जो हैं वो बचे हैं। अभी अभी एक रिपोर्ट आई है, ब्रेक थ्रू एजेंडा रिपोर्ट, ये अभी अभी न्यूज़ में आई। तो इसको लेकर कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? पहला, इसको इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने ही अकेले रिलीज करा है। दूसरा, ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड लीडर्स के कहने पर यूएन क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो कॉप 26 हुआ था ग्लासगो, वहां पर रिक्वेस्ट की गई थी कि ये रिपोर्ट हो, ब्रेक थ्रू एजेंडा का ये पार्ट है। तो क्या इनमें कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? पहला गलत है, दूसरा ठीक है। आंसर है only statement two is correct. देखिए ये आपके क्लू भी होते हैं, जब इस तरह के वर्ड आते हैं ना अलोन या ओनली, तो ज़्यादातर वो ऑप्शन गलत होता है। इस रिपोर्ट को बेशक इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने रिलीज करा है लेकिन अकेले नहीं करा। मैं आपको दिखाता हूं, ये जो रिपोर्ट है ये किसने रिलीज करी है? तो इस रिपोर्ट को एक तो रिलीज करा है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने और इनका साथ दिया है इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी ने। International energy agency, international renewable energy agency और United Nations climate change high level champions, इन सब ने मिलकर रिलीज करी है। सिर्फ इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने नहीं करी। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर पेरिस में है और इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? ये अबू धाबी में है। ठीक है, तो ये कॉप 26 में जो है रिक्वेस्ट की थी वर्ल्ड लीडर्स ने, ये भी ठीक है। मैं आपको बताता हूँ ब्रेक थ्रू एजेंडा क्या होता है। ब्रेक थ्रू एजेंडा ये होता है, देखो कार्बन एमिशन जो होता है वो पांच सेक्टर में सबसे ज़्यादा होता है। एक है पावर सेक्टर, मैं आपको यहाँ पे ये चार्ट दिखा देता हूँ। Power sector, road transport, steel, hydrogen और एग्रीकल्चर। ये पांच सेक्टर अगर आप मिला दो तो इनसे 60% कार्बन एमिशन होता है। तो ब्रेक थ्रू एजेंडा ये है कि वो पांच इंपॉर्टेंट सेक्टर जो 60% of global green house gas emission करते हैं, हमें उनको कंट्रोल करना है, उनमें इन्वेस्टमेंट लेके आना है, उनमें ऑल्टरनेटिव टेक्नोलॉजी लेके आनी है जिससे ये पोल्यूशन कम हो। तो ये पांच सेक्टर कौन से हैं ध्यान रख लेना, power, road transport, steel, hydrogen और एग्रीकल्चर। इन सेक्टर से 60% कार्बन एमिशन होता है, ग्रीन हाउस गैस एमिशन होता है। तो ये है break through agenda. Break through agenda में हमें इनमें इन्वेस्टमेंट लेके आनी है और अपने एक्शंस को कोऑर्डिनेट करना है जिससे हम ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कंट्रोल कर सकें। तो I hope ये क्लियर होगा आपको अब एकदम कि उसमें कौन सा स्टेटमेंट ठीक था, कौन सा गलत था। सिर्फ बी वाला स्टेटमेंट जो है वो उसमें ठीक था, पहला गलत था। अब अगले सवाल पे आते हैं। अभी दिवाली की वजह से एक ऑर्गेनाइजेशन है जो न्यूज़ में चल रही है, और दिवाली और ग्रीन क्रैकर्स की वजह से, petroleum and explosive safety organisation, ये अभी अभी खबरों में चल रही है। इसके इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? पहला, पेट्रोलियम और एक्सप्लोजिव्स सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन ये ministry of chemical and fertiliser के अधीन काम करती है। और दूसरा, इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। तो ये न्यूज़ में इसलिए आई थी अभी अभी क्योंकि दिवाली और ग्रीन क्रैकर को लेकर बहुत सारे रिकमेंडेशन रेगुलेशन इसने दिए थे, इसलिए ये न्यूज़ में आई थी। तो petroleum and explosive safety organisation काम करती है department of industrial policy and promotion, ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आता है, ना कि ministry of chemical and fertiliser. पहला स्टेटमेंट गलत है। इसका हेडक्वार्टर जो है वो नागपुर में है, मुंबई में नहीं है। दूसरा स्टेटमेंट भी गलत है, तो आंसर है नन ऑफ the above. इनमें से कोई भी स्टेटमेंट जो है वो ठीक नहीं है। अब अगले सवाल पे आते हैं। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट अभी अभी एक ऐप लॉन्च हुआ है जलदूत, उसके बारे में ठीक है? जलदूत ऐप, जलदूत ऐप को मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट और मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज ने मिलकर बनाया है। ये ऐप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स में काम करेगा।
जलदूत ऐप, जलदूत ऐप का काम क्या है? जलदूत ऐप का काम यह है, इस ऐप की मदद से वॉलंटियर, जिन्हें हम कहेंगे ग्राम रोजगार सहायक, ये गांव-गांव में जाएंगे और वहां पे जो पानी के कुएं हैं उन कुओं में जो है वो पानी कितना है वो नापेंगे। कोई पानी का कुआं है तो पानी के जो कुएं होते हैं गांव में उनमें कितना पानी है उसको मेजर करेंगे मानसून से पहले और मानसून के बाद, यानी साल में दो बार, प्री मानसून और पोस्ट मानसून। तो एक स्टेटमेंट इस पर बनाई जा सकती है कि साल में कितनी बार जो है ये पानी को मेजर करेंगे, पानी का लेवल, जल स्तर कुएं में मेजर करेंगे, तो दो बार करेंगे, प्री मानसून और पोस्ट मानसून। तो ये दोनों स्टेटमेंट ठीक हैं, तो आंसर है both one and two are correct. ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में काम करेगी और ये ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय दोनों ने मिलकर बनाई है और इसका काम ये है कि वो जो पानी है कितना है कुएं में उसको मेजर करे। अगला सवाल देखते हैं। एक फूल होते हैं जिन्हें बोलते हैं नीला कुरिंजी। इन्हें अंग्रेजी में इनका साइंटिफिक नेम है स्ट्रोबिलेंथस कुंथियनस। ये एक बहुत बड़ा अट्रैक्शन बन गए हैं टूरिस्ट के लिए साउथ इंडिया में, तो काफ़ी चर्चा में चल रहे हैं अभी ये। इनके बारे में कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? ये सिर्फ वेस्टर्न घाट्स पे पाए जाते हैं, they are found only in the Western Ghats. और जो पलियान ट्राइब है, पलियान ट्राइब वो इनको अपनी उम्र कैलकुलेट करने के लिए यूज करती है, नीला कुरिंजी के जो फ्लावर हैं। तो नीला कुरिंजी के फ्लावर के नाम पे ही हम नीलगिरी की पहाड़ियों को नीलगिरी की पहाड़ियां बोलते हैं, ये आप जानते हैं। तो नीलगिरी की पहाड़ियां जिन्हें हम ब्लू माउंटेन्स कहते हैं वो नीला कुरिंजी के नाम पे ही कहते हैं, क्योंकि ये नीले रंग के फ्लावर जो है वहां पे पाए जाते हैं। और क्या ये सिर्फ वेस्टर्न घाट्स में मिलते हैं? देखिए ये जो हैं वेस्टर्न घाट में भी मिलते हैं और ईस्टर्न घाट में भी मिलते हैं, तो पहला स्टेटमेंट गलत है। आपने शेवरॉय सुना होगा, शेवरॉय हिल्स, वहाँ पे भी मिलते हैं ये जो ईस्टर्न घाट्स हैं वहाँ पे तमिलनाडु में। और जो शोला फॉरेस्ट हैं वेस्टर्न घाट्स में, शोला फॉरेस्ट में भी मिलते हैं। तो वेस्टर्न घाट में भी मिलते हैं और ईस्टर्न घाट में भी मिलते हैं, ठीक है। और तो पहला स्टेटमेंट गलत है। दूसरा, पलियान ट्राइब जो होती है वो इन्हें यूज करती है अपनी एज कैलकुलेट करने के लिए, ये ठीक है। तो only statement two is correct, option B, क्योंकि इनमें 12 साल में एक बार फूल लगते हैं, they flower once in 12 years, इसलिए आप उससे अपनी एज कैलकुलेट कर सकते हो। और पलियान ट्राइब जो है तमिलनाडु और केरला में पाई जाती है। और क्या नीला कुरिंजी फ्लावर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई सेंचुरी है इंडिया में? हाँ, उसको बोलते हैं कुरिंजी माला सेंचुरी। कुरिंजी माला सेंचुरी कहाँ पे है? ये इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में आती है केरला के। कुरिंजी माला सेंचुरी स्पेशल सेंचुरी है जो प्रोटेक्ट करती है नीला कुरिंजी फ्लावर्स को। Is that understood? ये था हमारा एनवायरमेंट इकोलॉजी का set number three state PCS के लिए। बहुत जल्दी हाजिर होऊंगा सेट फोर लेकर। अब अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा है तो मेरे कुछ जो सवाल हैं उनका जवाब दीजिए, ठीक है। सबसे पहला ये कि जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उसको जिम कॉर्बेट बोलने से पहले हेली बोलते थे, लेकिन बीच में उसको एक नाम और दिया गया था जो नदी के नाम पे था, वो क्या था? ये मेरा पहला क्वेश्चन है। जिम कॉर्बेट को 1954 में क्या नाम दिया गया था? जिम कॉर्बेट 1955 में रखा गया था, लेकिन 1954 में उसे एक नाम और दिया गया था, वो कौन सा है? दूसरा, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के साथ कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लगती है, ये भी मुझे बताइए। मेरा तीसरा सवाल जो है वो ये है कि जो नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स है, नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स, उसमें कितने हम जो पॉल्यूटेंट हैं उनको मेज़र करते हैं, कितने पॉल्यूटेंट को मेज़र करते हैं, ये बताइए। मेरा चौथा सवाल ये है कि जो ब्लैक सोल्जर फ्लाई फार्मिंग है वो कितने दिन में किचन वेस्ट को पूप या फ्रास में ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र में कन्वर्ट कर देती है। मेरा पांचवा सवाल ये है कि जो इंडियन बिसॉन है वो कौन से स्टेट का स्टेट एनिमल है इंडिया में, इंडियन बिसॉन या गौर जिसे हम कहते हैं, और छत्तीसगढ़ की कौन सी ट्राइब है जो गौर डांस परफॉर्म करती है। तो ये मेरे सवाल हैं। अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो आप इनके आंसर कमेंट्स में लिखिए। मुझे बहुत खुशी है आप इस सीरीज को बहुत पसंद कर रहे हैं। बहुत जल्दी हाजिर होऊंगा एनवायरमेंट Ecology Current Affairs 2022 के सेट नंबर 4 लेकर। Thank you for watching PCS Saarthi.